हवा, सूर्य के किरण और नदी का जल, इस पर किसी एक का अधिकार नहीं हो सकता। यदि अधिकार है तो संपूर्ण प्राणी का। लेकिन क्या यह बात व्यवहारिक रूप में सत्य सिद्ध हो रही है? जवाब है नहीं। और इन्हीं कारणों से मतभेद उत्पन्न हो रहा है और मतभेद का यदि सही समय पर समाधान ना ढूंढ लिया जाए तो वह विवाद का रूप ले रहा है। नमस्कार, मेरा नाम है मनीष भारती और आप देख रहे हैं Sanskriti IAS YouTube channel. दोस्तों, आज की जो वीडियो है हमारी, जिस मुद्दे पे हम चर्चा करने वाले हैं वह नदी जल विवाद पे ही है। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने हाल में ही पेन्यार नदी जल विवाद पर केंद्र सरकार को कुछ आदेश दिए हैं। हम इसी मुद्दे पे बात करेंगे। उससे पहले हम ये देख लें कि आखिर ये नदी विवाद जो उत्पन्न होते रहते हैं लगातार, आप देखेंगे भारत के निर्माण से ही, संघ राज्य का जब निर्माण हुआ है तब भी, उससे पहले भी, आज़ादी से पूर्व भी बहुत सारे नदी जल विवाद हमारे सामने आते रहे हैं। इसका कुछ पहलू तो ऐतिहासिक होता है, वहीं कुछ सामाजिक और सांस्कृतिक होता है। आप बारीकी से नज़र डालेंगे इस पहलू पे तो आपको प्रशासनिक और राजनीतिक कारण भी नजर आ जाएंगे। एक कारण और है कि जनसंख्या बढ़ने के साथ पानी की मांग बढ़ रही है, साथ ही नगरीकरण का जो विकास हो रहा है, शहरों की आबादी बढ़ रही है और शहरों में पानी की मांग बढ़ते जा रही है। यही कारण है कि आज की तारीख में कोई भी राज्य अपने हिस्से का एक बूंद पानी भी छोड़ना नहीं चाह रहा है और जहां इस तरह की समस्या हो रही है वहां विवाद उत्पन्न हो रहा है। तो आइए इन्हीं सब पहलुओं को हम विस्तृत विस्तार से जानेंगे। पहले ही बता दूं कि इस वीडियो में आपके लिए एक प्रारंभिक परीक्षा से संबंधित प्रश्न भी है, तो बहुत ध्यान से वीडियो को देखना है। अंत में हम प्रश्न भी सॉल्व करेंगे। आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। हम देखते हैं अब बारी-बारी से कि क्या मुद्दे हैं। दरअसल सुप्रीम कोर्ट का निर्देश हुआ है केंद्र सरकार को। आप जानते होंगे कि पिछले कुछ वर्षों से पेन्यार नदी जल विवाद तमिलनाडु और कर्नाटक के बीच चलता आ रहा है। सुप्रीम कोर्ट में तमिलनाडु एक पीआईएल लेके पहुंच गया कि आप हमारे इस मसले का समाधान कीजिए। उसी फैसले को देते हुए आदेश में सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को एक आदेश दिया है कि आप एक ट्रिब्यूनल का गठन करें और सिर्फ ट्रिब्यूनल का गठन ही ना करें बल्कि समय सीमा भी तय की गई है। और समय सीमा कितनी है? तीन माह के अंदर आपको एक ट्रिब्यूनल का गठन करना है। चलिए आगे हम देखते हैं कि मुद्दा क्या है, एक विस्तृत चर्चा कर लेते हैं ताकि आपकी एक अंडरस्टैंडिंग बन जाएगी। कर्नाटक सरकार द्वारा पेन्यार नदी की एक सहायक नदी है जिसका नाम है मार्कंडे नदी, इस पे एक डैम बनाया जा रहा है, इससे एक बांध का निर्माण किया जा रहा है। अब जब बांध का निर्माण होगा तो विभिन्न तरह के यहाँ पे स्थिति उत्पन्न होगी, जैसे पारिस्थितिकी कुछ समस्या उत्पन्न होगी, पुनर्स्थापन की कुछ समस्या उत्पन्न हो जाएगी। तो इस तरह से विभिन्न कंसर्न होता है। संबंधित राज्यों को इस बात का डर भी रहता है कि उनके हिस्से में पानी कहीं कम ना आ जाए। डैम से ये तरह की समस्याएं होती हैं। फायदे भी हैं, पनबिजली का निर्माण होता है, नदियों की दिशाएं बदल जाती हैं, तो ये सब चीज़ें हैं। हालांकि यहाँ पे एक और देखते हैं कि विवाद पहले देख लीजिए कि दो पक्ष हैं इसमें, कर्नाटक और तमिलनाडु, ये दो राज्य हैं इसमें, ठीक है।
दो दौर की वार्ताएं भी इन दोनों के पहले हो चुका है, दो दौर की वार्ताएं, लेकिन ये दोनों ही वार्ताएं विफल रही है, आपसी सहमति नहीं बन पाई और फिर तमिलनाडु ने रुख कर लिया सुप्रीम कोर्ट का एक पीआईएल के माध्यम से। अब इसको जरा मैप में मैं आपको दिखाऊं। देखिए यहाँ जो एरिया ये इस तरफ का है ये कर्नाटक का है, ठीक, ये आंध्र प्रदेश का है और ये जो एरिया आप देख रहे हैं ये पर जाता है तमिलनाडु का, ठीक है। ये एरिया जो आप देख रहे हैं, जो मैं मार्क कर रहा हूँ, ये पेन्नैयार नदी का बेसिन है, ठीक है। यहाँ से कर्नाटक क्षेत्र से ये नदी चलती है और ये बंगाल की खाड़ी में गिरती है। मैं इसको जूम करके जरा आपको यहाँ दिखाता हूँ। देखिए यही एरिया है, यहाँ कर्नाटक पड़ रहा है और यहाँ से तमिलनाडु होते हुए ये Pennaiyar river basin, river basin से होते हुए और बे बंगाल में जाके गिरती है। ये यहाँ पर मसला है, चूँकि ये कर्नाटक का क्षेत्र और तमिलनाडु का क्षेत्र दोनों ही साझा करती है। यहाँ पे आप देखेंगे कि मैं आपको एक आ, दिखा देता हूँ मैप कि कहाँ से ये नदी चल रही है। ये ब्लू वाली जो लाइन है, ये ब्लू वाली लाइन, ये नदी पेन्नैयार नदी है, ठीक है। यहाँ से जाकर के बंगाल की खाड़ी में गिरती है। मार्कंडे नदी जो कहीं है वो यहाँ के आसपास है, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना है, ताकि क्या होता है कि कई बार आजकल प्रारंभिक परीक्षा में ज्योग्राफी में खास करके आप देखेंगे, आईआर में देखेंगे, जो मानचित्र से प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो आपको ध्यान रखना है। और ये ऐसे मुद्दे हैं जहां यूपीएससी की नज़र जा सकती है, तो आपको इस बात का भी ध्यान रखना है। चलिए अब हम देखेंगे कि जब पीआईएल वहां पहुंचा या उससे पहले भी अपने अपने तर्क क्या हैं। जो पहले दो पक्ष हैं, एक तमिलनाडु सरकार, दूसरा कर्नाटक सरकार, उन राज्य सरकारों का जरा हम तर्क देख लेते हैं। देखिए तमिलनाडु का तर्क क्या है। तमिलनाडु कह रही है कि भाई जो आप मार्कंडेय नदी पे डैम बना रहे हो, कर्नाटक सरकार से कह रही है, इसकी सहायक नदी है मार्कंडेय, तो पेन्नैयार नदी का जो ये डैम आप बनाओगे तो पेन्नैयार नदी का जो है प्राकृतिक प्रवाह उसमें बाधा आएगी। किसी भी नदी का ना एक नेचुरल फ्लो होता है, आपने ज्योग्राफी में पढ़ा होगा। अब जब उस पर आप डैम बनाएंगे पनबिजली के लिए या किसी और भी कारण से, तो क्या होगा, उस नदी का जो एक नेचुरल फ्लो है वो डैमेज होगा। मान लीजिए ये नदी इस क्षेत्र से बढ़ रही है, अगर हम पेन्नैयार रिवर बेसिन कहीं देखें और यहाँ पे मार्कंडेय नदी के आसपास एक डैम बनता है, तो संभव है कि इसका रास्ता यहाँ से आ जाए। अब यहाँ से रास्ता आने का कुछ नुकसान भी हो सकता है। आपको मैं एक जानकारी और दे दूं, आपको कोसी नदी का याद होगा, बिहार में कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। उसका रास्ता बदल दिया गया था कोसी नदी का, और कोसी नदी ने रातों रात फिर अपना रास्ता बदल लिया, और जिससे बहुत अधिक जान माल के नुकसान हुई थी। तो एक आशंका ये भी रहता है कि इस क्षेत्र से अगर नदी बहती है और फिर नदी कभी अपने पुराने रास्ते पे आ जाती है तो जान माल की काफ़ी क्षति भी हो सकती है। तो ये एक है, यहाँ पुनर्स्थापन की समस्या भी उत्पन्न हो सकता है, पारिस्थितिकी की समस्या हो सकती है। तो तमिलनाडु का ये कहना है कि प्राकृतिक प्रवाह जो है पेन्नैयार नदी का, उसमें बाधा आ सकता है। और दूसरी बात, सिंचाई और पीने के पानी, जो नदी का बेसिन होता है वहाँ पर कृषि योग्य भूमि होती ही है। कृषि योग्य भूमि को सिंचाई के लिए जल चाहिए, लेकिन अगर आप रास्ता बदलते हैं उसका, आप वहाँ डैम बनाते हैं यानी कि पानी को रोक देते हैं, तो उससे सिंचाई की जो समस्या है वह कृषि योग्य भूमि के लिए हो सकता है। पीने की पानी की भी किल्लत हो सकती है। और अंतर्राज्यीय जल विवाद अधिनियम 1956 का उल्लंघन कर रही है, ये बात कह रही है तमिलनाडु सरकार। ठीक है, अब जा देखते हैं हम कि कर्नाटक का अपना क्या तर्क है। कर्नाटक का देखिए, कर्नाटक जो बांध निर्माण कर रही है डैम का, उसके तीन गांव हैं, ध्यान रखना है इस तीन गांव को, प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है। कोलार, मल्लूर और बंगारपेट को पीने का पानी और सिंचाई के लिए जल की उपलब्धता सुनिश्चित हो जाएगी, उनका ये पक्ष है। दूसरा है कि इनका कहना है कि अब देखिए इस मामले में हम बहुत आगे बढ़ चुके हैं, हम जो डैम बनाने की प्रक्रिया है हम तो इसमें राशि तक आवंटित कर चुके हैं, अब हमारा पहले से ही बहुत अधिक खर्च हो चुका है। तो ये कह रहे हैं कर्नाटक सरकार कि क्यों ना हम आपसी सहमति के जरिए समाधान ढूंढ ले, ट्रिब्यूनल में ना जाए, कोर्ट में ना जाए, क्यों ना हम मिल बैठें और आपसी सहमति बना ले। लेकिन आपको मैं पहले ही बताया था कि दो दौर की वार्ता हो चुकी है, आपसी सहमति नहीं बनी। यही कर्नाटक और तमिलनाडु हैं जिनके बीच कावेरी नदी का जल विवाद हुआ था। हालांकि उसमें केरल और पुडुचेरी भी दो राज्य शामिल थे, लेकिन उनका अंश थोड़ा कम था आंशिक रूप से, लेकिन तमिलनाडु और उसमें कर्नाटक थे और लगभग तीन दशक लगे उस मामले को सुलझाने में ट्रिब्यूनल के द्वारा, आपसी सहमति तो नहीं ही बन पाई। तो कर्नाटक का यह कहना है कि आपसी सहमति बनाए, लेकिन तमिलनाडु जान रही है कि ये होने वाला नहीं है, वो कावेरी नदी विवाद जो है उससे सबक सीख रही है। अब देखते हैं कि केंद्र सरकार का क्या तर्क है। केंद्र सरकार में आप जानते हैं जल शक्ति मंत्रालय है, जल शक्ति मंत्रालय ही इन सभी मामलों को देखती है। तो केंद्र सरकार ने कहा है, सुप्रीम कोर्ट में जवाब दिया है कि ये जो जल शक्ति मंत्रालय है इसके अंदर ऑलरेडी इन्होंने एक अधिकरण का गठन करने के लिए मामला दे दिया है, स्वीकृत कर दिया है कि एक अधिकरण गठित कर दीजिए इस मसले के लिए। और इसकी जानकारी किसको किसको, गृह मंत्रालय, ध्यान से, विधि और न्याय मंत्रालय, वित्त मंत्रालय और किसे, प्रधानमंत्री कार्यालय। ध्यान रखिए ये मंत्रालय और प्रधानमंत्री कार्यालय को इस सूचना इसीलिए दी जा रही है किसके द्वारा, जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा, क्योंकि इनके बिना यह कार्य नहीं हो सकता है पूरा। मामले का निस्तारण राज्यों के आपसी सहयोग से होना चाहिए। केंद्र सरकार का शुरू से ही ऐसा पक्ष रहा है कि जब भी इस तरह के मसले हों तो दो राज्य आपस में मामले को सुलझा लें, यदि नहीं होता है तो ट्रिब्यूनल का रास्ता तो खुला हुआ है ही।
अब जरा हम एक नज़र संवैधानिक प्रावधान पर डालते हैं। देखिए, अनुच्छेद दो सौ बासठ, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान में रखिए। विवाद होने की स्थिति में संसद, यहाँ ध्यान रखना है, संसद द्वारा अधिकरण का गठन किया जा सकता है। कौन से आर्टिकल? दो सौ बासठ। कृषि, सिंचाई, नहर आदि राज्य सूची का विषय है। यहाँ पे ध्यान रखना है, आप जानते हैं संविधान के हिसाब से एक राज्य सूची है, संघ सूची है, समवर्ती सूची है। तो जो कृषि, सिंचाई, नहर, ये सब राज्य सूची का विषय है। वहीं पे अंतर्राज्यीय नदी का विवाद अगर होता है या नदी घाटियों के नियमन का जहां प्रश्न आता है तो उसके लिए वह केंद्र सूची का विषय हो जाता है। इन चीज़ों में भी होने से राज्य सूची में कोई विषय है, कोई केंद्र सूची में है, समवर्ती सूची में है, तो परेशानियां होती रहती है। तो ये एक संवैधानिक प्रावधान है, थोड़ा सा इसे आपको एक नज़र याद रखना चाहिए। चलिए हम अधिकरण की बात करते हैं। आपने देखा कि सुप्रीम कोर्ट कह रही है केंद्र सरकार से कि एक ट्रिब्यूनल बना लीजिए, तो जरा देखते हैं आखिर ये ट्रिब्यूनल है क्या। ये एक अर्धन्यायिक संस्था है। अर्धन्यायिक संस्था का क्या मतलब हुआ? जैसे न्यायपालिका है तो न्यायपालिका एक न्यायिक संस्था होती है। न्यायिक संस्था का मतलब हुआ जज बैठेंगे, आपका दो वकील होंगे, आ, पूरा जुडिशरी का प्रोसेस होगा, फिर निर्णय तक पहुंचेंगे। ट्रिब्यूनल जैसे इंस्टीट्यूट में ऐसा होता है कि एक जज होते हैं, जैसे मान लीजिए यहाँ पे एक पॉइंट हमने लिखा भी है, तीन सदस्यीय संस्था आमतौर पर होती है, तो एक जो है रिटायर्ड जज को आप रख लिए, एक उस विषय से संबंधित कोई विशेषज्ञ हो गया। अगर इकोनॉमी का मसला है तो इकोनॉमी से संबंधित कोई विशेषज्ञ हो जाएगा। नदी जल का विवाद है तो इन विषयों से संबंधित कोई साइंटिस्ट हो सकते हैं, विशेषज्ञ हो जाएगा। और एक केंद्र सरकार अपने तरफ से कोई पूर्व पदाधिकारी या अधिकारी को भी नामित करती आई है। ये एक परंपरा ट्रिब्यूनल में चला रहा है। अच्छा, ये विशेष मामलों में गठन में होता है। आमतौर पे जितने भी झगड़े झंझट होते हैं केस वगैरह, उसका समाधान के लिए न्यायालय तो है ही, न्यायपालिका। लेकिन कोई विशेष मसला है जिसका निष्पादन तुरंत होना चाहिए, विशेष परिस्थिति की बात है, तो ट्रिब्यूनल बना लिया जाता है ताकि जल्दी से विशेष परिस्थिति में उसका समाधान ढूंढा जा सके। और इसके निर्णय जो है ना वो बाध्यकारी नहीं होते, इसको ध्यान रखना है। लेकिन एक बात और है इसमें ध्यान रखना है, निर्णय यूं तो बाध्यकारी नहीं होगा, लेकिन संसद, संसद द्वारा, और किसमें, जल विवाद, संसद द्वारा जल विवाद से संबंधित गठित गठित किए गए अधिकरण अगर है तो वह बाध्यकारी होगा, जल विवाद से संबंधित, ध्यान रखना है। समय से विवाद का निपटान हो जाएगा, पहले ही बता चुका हूं। और अगर कोई भी पक्ष निर्णय से सहमत ना हो तो अपील करने की भी गुंजाइश रहती है, और अपील कहाँ होगा, सुप्रीम कोर्ट में। ठीक है, अब उदाहरण के लिए 1990 का एक देता हूं कि 1990 में, जैसा मैंने पहले भी बताया था कि कावेरी नदी जल का विवाद हुआ था, और उसमें कौन पक्ष थे, तो एक कर्नाटक और दूसरा तमिलनाडु, यही दोनों पक्ष हुआ करते थे, और दो आंशिक रूप से थे, एक केरला और एक पुडुचेरी, लेकिन मेन विवाद इन दोनों के बीच था। तो इसके लिए भी 1990 में एक कावेरी जल विवाद न्यायाधिकरण एक बना, दो हज़ार सात में अपना अंतिम फैसला दिया। समय काफ़ी अधिक लगा, ट्रिब्यूनल में इतना समय नहीं लगना चाहिए था, लेकिन इसका जो समाधान हुआ वो आखिरकार उसी ट्रिब्यूनल के आधार पर हुआ। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब हम देखते हैं कि ये नदी जल विवाद तो पेन्नैयार नदी जल, जल विवाद को हमने देखा। हम देखते हैं कि भारत के अन्य राज्यों में, अन्य क्षेत्रों में और कौन-कौन प्रमुख जो नदी जल विवाद हैं। तो देखिए एक नज़र डालते हैं, दक्षिण भारत के कुछ राज्यों को पहले देख लेते हैं। गोदावरी, गोरा, गोदावरी जो है महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, मध्य प्रदेश और ओडिशा, ये पांच राज्य इसमें इन्वॉल्व हैं। कृष्णा नदी में महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और तेलंगाना है। वहीं महानदी में छत्तीसगढ़ और उड़ीसा का नाम आता है। कावेरी जल विवाद जो कि आपको मैंने पहले ही बताया था कि 2007 में इसका समाधान ढूंढ लिया गया। इसमें केरल, कर्नाटक मुख्य पक्ष था और सॉरी कर्नाटक और तमिलनाडु मुख्य पक्ष था और केरल और पुडुचेरी आंशिक रूप से इसमें आते थे। पेरियार में तमिलनाडु और केरल है, वहीं नर्मदा में मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र और राजस्थान के राज्य आते हैं। रावी और ब्यास जो कि उत्तर भारत का क्षेत्र है, इसमें पंजाब, हरियाणा, राजस्थान आता है। इसके अलावा भी आप हाल ही में सुन रहे होंगे कि दिल्ली और हरियाणा के बीच नहर में पानी को छोड़ने के लिए विवाद चल, चलता रहता है। गर्मी के मौसम में आपने देखा होगा पानी की किल्लत की वजह से, वो है यमुना नदी की वजह से विवाद। तो ऐसे कई सारे विवाद आते रहते हैं और भी कई विवाद रहे हैं। अब देखते हैं कि आगे की राह क्या है। हमने पूरा चर्चा कर लिया, एक विस्तृत चर्चा, आगे की राह क्या हो सकती है। देखिए अब यहाँ एक चीज़ को समझिए, नदी जल जो होता है वह साझा विरासत है, हमारी साझी भागीदारी होती है कई राज्यों की, दो राज्यों की, दो से अधिक राज्यों की। तो जहाँ साझा विरासत है, साझी भागीदारी है, तो जिम्मेदारी भी क्या बनती है, साझी जिम्मेदारी बनती है। आपको उसको संभालने आना चाहिए, आप उसका सही से बंटवारा करें, उसकी सफाई, उसका देखभाल, ये सब साझी जिम्मेदारी हमारी बनती है। तार्किक और अनुपातिक बंटवारा सुनिश्चित होना चाहिए। किसका? जल का। ये बंटवारा किसका होगा? जो जल है, नदी जल है, उसका तार्किक। तार्किक का क्या मतलब हुआ? लॉजिकली और अनुपातिक। कहने का मतलब कि अगर मान लीजिए नदी जो है कर्नाटक में अधिक आ रही है, ये पेन्नैयार नदी है और इसका अधिक क्षेत्र मान लीजिए ये कर्नाटक है, ये तमिलनाडु है, अधिक क्षेत्र मान लेते हैं तमिलनाडु में आ गया, तो तमिलनाडु को अधिक जल मिलना चाहिए। ठीक है, तो ये इसका मतलब हुआ कि आनुपातिक जनसंख्या के आधार पर भी रख सकते हैं, वो तो ट्रिब्यूनल तय कर लेती है कि उसका क्या मसला रखना है। तार्किक और अनुपातिक बंटवारा सुनिश्चित करना। दूसरा, केंद्र सरकार की भूमिका बहुत अहम हो जाती है, यहाँ देखने की बात हो। केंद्र सरकार की निष्पक्ष और तत्परतापूर्ण भागीदारी, ये नहीं कि विवाद बहुत लंबा खींच रहा है तब हम एक्टिव हो रहे हैं, जैसे ही विवाद हो या लगे कि स्थिति ऐसी उत्पन्न हो सकती है उसको एक्टिव होके सॉल्व कर लेना चाहिए। आप देखेंगे कई बार क्या होता है, ये विवाद ना राजनीतिक कारणों से भी होती है। अब सेंट्रल में किसी और पार्टी की गवर्नमेंट है, उस स्टेट में किसी और पार्टी की गवर्नमेंट है, तो संभव है कि विवाद का समाधान ना भी निकले। लेकिन अगर दोनों ही राज्यों में एक ही दल की सरकार है, केंद्र में भी उसी दल की सरकार है, तो ये ऐसे मामले जल्दी निपट जाते हैं। तो एक राजनीतिक मसला भी होता है, ये एंगल से भी आप सोच सकते हैं।
मैंने पहले ही आपसे कहा था कि पूरे वीडियो को हम तत्परता से देखेंगे, पढ़ेंगे और फिर एक प्रश्न करेंगे। प्रश्न क्या होगा? प्रीलिम्स से रिलेटेड होगा, ठीक है। ऐसे प्रश्न आते रहते हैं, आपको ध्यान रखना है। अच्छा, इस प्रश्न का मैं उत्तर नहीं बताऊंगा आपको, इसलिए और भी ध्यान से देखना है आपको। देखिए, नदी जल विवाद, मैं कीवर्ड को आपको बताता चलूंगा। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है, नहीं है पे ध्यान देना है, ठीक है, क्योंकि ये जो पुछल्ले शब्द होते हैं ना, इसको बहुत ध्यान से। अंतर्राज्यीय नदी जल विवाद की स्थिति में विशेष अधिकरण का गठन सुप्रीम कोर्ट द्वारा किया जाता है, सुप्रीम कोर्ट द्वारा किया जाता है। आपको देखना है कि क्या ये सही है, क्या ये गलत है, ये आपका मसला है। इस संबंध में गठित अधिकरण का निर्णय बाध्यकारी होता है, निर्णय बाध्यकारी होता है, हम बात कर चुके हैं। कृषि, सिंचाई एवं नहर राज्य सूची का विषय है। आपके सामने ये तीन कथन है, आपको तय करना है कि इस तीन कथन में कौन सही है, कौन गलत है। आपको जो भी उत्तर सही लगे, चार विकल्प आपके सामने दिया गया है, आप उसका चयन कर सकते हैं और अपने उत्तर को कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। अगर आपको लगे कि इस मुद्दे से संबंधित और भी कोई बात आपको जानकारी में है या जानना है, ठीक है, तो उसके लिए भी कमेंट बॉक्स में आपका स्वागत है, आप अपना विचार वहाँ दे सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आज इस वीडियो में मैं जितनी भी चर्चाओं, जितनी भी विषय वस्तु पे बात किया, चर्चा की, आपके पठन पाठन में ये लाभकारी सिद्ध होगा। इसी वादे के साथ कि हम दूसरा वीडियो भी जल्दी ही आपके लिए लेकर के आएंगे। और अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।